किसान आंदोलन के समर्थन में आम आदमी पार्टी के द्वारा राज्यसभा में आवाज उठाना आज भारी पड़ गया। आम आदमी पार्टी के तीनों राज्यसभा सांसदों को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। इस वक्त हमारे साथ तीनों राज्यसभा सांसद मौजूद हैं। सर, आज आप लोगों को तो भारी पड़ गया, बाहर का रास्ता दिखा दिया गया सीधा सदन से।
नहीं, बिल्कुल भारी नहीं पड़ा। किसानों के मुद्दे को हम लोग पहले दिन से उठाते रहे, आगे भी उठाते रहेंगे और उसकी जो भी सजा मिलेगी वो मंजूर है हमें। आप मुझे बताइए, पचहत्तर दिन से किसान आंदोलन पे है, आंसू गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं उनके ऊपर, बूढ़े किसानों की आंखें फोड़ दी जा रही हैं, पानी की बौछारें उनके ऊपर की जा रही हैं, उनको देशद्रोही आतंकवादी गद्दार कहा जा रहा है। जहां वो बैठे हैं ऐसी किलेबंदी की गई है जैसे मालूम पड़ रहा है चीन और पाकिस्तान के बॉर्डर पे वो लोग बैठे हुए हैं। इस तरीके का व्यवहार उनके साथ किया जा रहा है, शत्रुओं की तरह व्यवहार किया जा रहा है। आप बताइए, सदन के अंदर इस पे चर्चा होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? सदन के अंदर चर्चा करा के ये तीनों काला कानून सरकार वापस ले, हमारी सिंपल सी डिमांड।
नहीं, पर चर्चा का सम, समय भी तो दिया गया ना, चर्चा का समय।
कैसे चर्चा का समय दिया गया? पचहत्तर दिन से आंदोलन करने वाले किसानों पर अलग से चर्चा भी नहीं हो सकती। कह रहे हैं पचहत्तर विषयों पे बोला है राष्ट्रपति जी ने, उसके साथ आप किसान पे भी बोल देना, तो मजाक बना रखा है।
उसी में आप बोल दो।
इतना अपमान अन्नदाताओं का, उनकी बात नहीं सुननी, उनकी आवाज नहीं सुननी आपको। तो आज पूरे देश के सामने ये साफ हो गया कौन किसान के साथ है, कौन किसान के खिलाफ है। आम आदमी पार्टी पहले दिन से सड़क से संसद तक किसान के साथ थी, है और आगे भी रहेगी।
किसान के साथ आप लोग रहेंगे, पर विपक्षी दलों का आप लोग को समर्थन नहीं मिला राज्यसभा के अंदर। विपक्षी दल कहीं और है, आप लोग आज घर पर हैं अपने।
देखिए, विपक्षी दल कुछ भी बोल के चुप रहे, आम आदमी पार्टी चुप नहीं रहने वाली। इस तरीके से लाखों किसान सत्तर दिन से परेशान हैं। अपनी अस्तित्व को बचाने के लिए सरकार ने तीन काले कानून लाकर इनको गिरवी रख दिया अपनी पूंजीपति साथियों के साथ, और ये हम होने नहीं देंगे। जब ये अध्यादेश लेकर आए थे तब हमने विरोध किया था, तब ये बिल लेकर आए थे तब विरोध किया था। संसद में प्रधानमंत्री जी के सामने हमने विरोध किया था, राष्ट्रपति जी के सामने विरोध किया था, और ये विरोध लगातार चलता रहेगा, चाहे वो हमें सस्पेंड करें, कोई सजा दें, परंतु किसान की आवाज संसद में गूंजेगी।
चलिए, संसद में आवाज गूंजेगी, पर ये बताइए संसद के बाहर कैसे आवाज गूंजेगी, क्या तैयारी है?
जी, संसद के बाहर तो हम कर ही रहे हैं, किसानों के पास जा रहे हैं। आप देखिए, जल बोर्ड से हमारे टैंकर जा रहे हैं पानी के, उसको रोक देते हैं, बिजली को काट देते हैं, हमारे को अंदर नहीं जाने दे रहे। जबकि किसानों ने कहा है कि हम अपना मन साझा नहीं करने देंगे राजनीतिक पार्टी को, लेकिन वैसे जाएं सहानुभूति के लिए जाने देते हैं, लेकिन पुलिस अंदर नहीं जाने देती। ये क्या दुर्व्यवहार है? कोई हम पाकिस्तान पाकिस्तान से आए हैं क्या विपक्ष पार्टियां? ये बिल्कुल जो है किसानों के साथ दुर्व्यवहार हो रहा है, किसानों के साथ नाइंसाफी हो रही है। पचहत्तर दिन से वो बैठे हुए हैं, जैसे अभी Sanjay Singh ji ने कहा, आप जो है एक एक प्राइम मिनिस्टर के एक फोन की दूरी है, वो दूरी कब मिटेगी? आपने फोन किया क्या? आपने कोई अपना कांग्रेस का नुमाइंदा भेजा क्या वहाँ पे?
गाजीपुर में बीजेपी का जो है एक वो जो है विधायक अपने गुंडों को लेकर आता है, लाठी चलवाता है, ऐसा ऐसा व्यवहार होगा। हम अकेले ही काफी विपक्ष का मतलब जो है हम अपना मुद्दा का किसान
भूमिका आप लोग विपक्ष का निभाएंगे। संजय जी ये बताइए, अब ये कहा जा रहा है कि आप लोगों की जो रवैया है वो तानाशाही रवैया रही है सदन के अंदर, आप लोग अराजकता फैला रहे थे सदन के अंदर।
आप मुझे बताइए, किसान के ऊपर लाठी चलाओगे, किसान को पानी की बौछारें झिलाओगे, किसान को आतंकवादी कहोगे, गद्दार कहोगे, लाल किले पर हमला करवाओगे अपनी गंदी राजनीति के लिए भाजपा नेताओं से, तिरंगे का अपमान करवाओगे, देशद्रोह करोगे, ये बर्ताव ठीक है? ये आचरण ठीक है? ये अराजकता नहीं है? हमने तो किसान के हक में नारे लगाए, हमने तो किसान की आवाज को बुलंद किया और आगे भी करते रहेंगे। ये हमारा नैतिक कर्तव्य है, एक राजनीतिक दल होने के नाते, एक इस देश का किसान होने के नाते, इस देश के किसान के बेटे होने के नाते हमारी ये जिम्मेदारी और हम इसको निभा रहे हैं, आगे भी निभाते रहेंगे।
अब इस आंदो-, आंदोलन की समाप्ति कैसे देखते हैं, क्योंकि एक लंबा समय हो चुका है और कई किसानों की जान,
समाप्ति का रास्ता सरकार के पास है। सरकार एक लाइन का प्रस्ताव लेके आए, ये तीनों काला कानून वापस ले, इनके पास ये पूरा रास्ता है, इसको कराइए, सीधी बात।
किसानों ने चक्का जाम का भी ऐलान कर दिया है, आप लोगों का समर्थन है?
देखिए, ऐसा है कि किसानों के आंदोलन को पूरी तरीके से आम आदमी पार्टी का पहले दिन से ही समर्थन है। और जब किसानों का आंदोलन प्रारंभ नहीं हुआ था, जब ये बिल आया था पार्लियामेंट के अंदर, उस वक्त भी हम लोगों ने इसका जमकर विरोध किया था, आज भी कर रहे हैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो साफ तौर पे कहना है कि आम आदमी पार्टी का पूरा समर्थन किसानों के साथ है।
आओ जी, ओके भाई साहब, धन्यवाद।
कैमरामैन राहुल के साथ रवि सर्राफ, Bharat Samachar, दिल्ली।